Hello everyone, welcome to Origin. आज की इस क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे class twelfth supplementary reader book का थर्ड चैप्टर, जिसका नाम है on the face of it, जिसके ऑथर है तिशानी दोषी। तो हम एक बार ये देख लेते हैं कि आज के इस सेशन में हम क्या-क्या जानने वाले हैं। आज के इस सेशन में सबसे पहले हम इस स्टोरी का एक छोटा सा स्केच देखेंगे, then story की summary, then NCERT questions, PYQs and long answer questions के मिक्स्ड क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस करेंगे एंड ये चैप्टर हमारा अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा पूरी तरीके से। सो, एक बार इस चैप्टर का हम स्केच देख लेते हैं कि इस चैप्टर में क्या है हमारे साथ। तो इस चैप्टर में सिर्फ एक कैरेक्टर है, हमारी ऑथर खुद जो नरेटर है वो खुद यहाँ पे एक कैरेक्टर है एंड सिर्फ वही इसमें कैरेक्टर है। नरेटर का क्या नाम है? तिशानी दोषी, जो कि एक इंडियन पोएट है, राइटर है एंड इंडियन है प्रॉपर। अब यहाँ पे वो क्या शेयर करते हैं, ये तिशानी दोषी की एक अकाउंट है जब वो विजिट की वर्ल्ड का coolest, windiest and driest continent, जिसका नाम है एंटार्क्टिका। तो वो हमें ये बताती है कि जब रशियन वेसल एकेडमिक सोकोलोस्की में जब वो एंटार्क्टिक गई थी तब उनके साथ क्या-क्या हुआ। तो अब आपका सारा ध्यान इस वीडियो में होना चाहिए क्योंकि हम स्टार्ट करने वाले हैं इस स्टोरी की summary. Journey to the end of the earth by Tishani Doshi. Tishani Doshi हमें यह बताती है कि उन्हें सेलेक्ट किया गया था हाई स्कूल ट्रिप के लिए एंटार्क्टिका। उनके रशियन वेसल का नाम था एकेडमिका सोकोलोस्की। अब यहां पे वो जब एंटार्क्टिका के लिए जाते रहती तो वो हमें बताती है गोंडवाना लैंडमास के बारे में। 650 मिलियन ईयर्स अगो जब इंडिया जो था वो एंटार्क्टिका से जुड़ा हुआ था। एक्चुअली सिर्फ इंडिया नहीं, जितने कॉन्टिनेंट्स थे वो सब आपस में जुड़े हुए थे एंड उस चीज का नाम क्या था? गोंडवाना लैंडमास। होता यह है कि जब सब एक साथ जुड़े रहते हैं तब ह्यूमंस नहीं थे, ये बहुत पुरानी बात है, ह्यूमंस को तो आए 12,000 ईयर्स हुए हैं, बट जब ह्यूमंस नहीं थे तब की ये बात वो बता रहे हैं। एंड जो लैंड मास है वो सभी एक साथ जुड़े हुए थे, धीरे धीरे वो ब्रेक होते गए, ब्रेक होते गए, ब्रेक होते गए एंड क्या हुआ, अलग अलग कॉन्टिनेंट्स फॉर्म हो गए। अब यहाँ पे तिशानी दोषी हमें ये बताती है कि हम ह्यूमंस जब से आए हैं तब से हमने बहुत ज्यादा लॉस इन्वायरमेंट का कर लिया है, इन्वायरमेंट का काफी ज्यादा लॉस हमारी वजह से हो चुका है एंड ह्यूमंस जो है वो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से एंड काफी सारी सिटीज हमने डेवलप कर ली, मेगा सिटीज डेवलप कर ली, इंडस्ट्रीज हम बनाते जा रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग लगातार इंक्रीज करते जा रहे हैं एंड इस वजह से इसका प्रॉपर इफेक्ट जो है वो एंटार्क्टिका में दिखता है। जब Tishani Doshi first time Antarctica पहुंची तो वो काफी अच्छा नजारा, सुंदर नजारा उनके सामने आया। वर्ल्ड का coolest, windiest and driest place में वो थी एंटार्क्टिका में। अब वो जहां जहां तक देख रही थी दूर दूर तक सिर्फ बर्फ की सफेद चादर। उन्हें ऐसा लग रहा था कि वो एक पिंग पोंग बॉल पे चल रही है, दूर दूर तक कुछ नहीं, सिर्फ बर्फ की सफेद चादर, आवाज का नामो निशान नहीं, सिर्फ आवाज तब आती थी जब कोई आइसबर्ग जो है वो टूटता था। बहुत ही प्यारा जगह था, एनी टाइम समर में वहां सूरज जो है वो उदय रहता था।
अब यहाँ पे वो ये बताती है कि हमने जो सिटीज में ग्लोबल वार्मिंग इंक्रीज किया है वो हमने काफी गलत किया है। ये जो एकेडमिक प्रोग्राम चलाया जा रहा है इस रशियन वेसल में, एकेडमिक प्रोग्राम जो चलाया जा रहा है हाई स्कूल स्टूडेंट्स को एंटार्क्टिका का ट्रिप कराने का, इसे चलते हुए छह साल हो गए एंड इसके जो फाउंडर है उनका नाम है जियोफ। पहले ये क्या करते थे, पहले ये अमीर लोगों को, जो क्यूरियस जो रिच पीपल है, उन्हें पैसे लेके ये अंटार्कटिका का ट्रिप कराया करते थे। बट जब वो इन्हें कई सारे अंटार्कटिका का ट्रिप उन्हें कराने लगे तो उन्हें ये चीज बहुत ही हर्ट की कि जिन लोगों को मैं अंटार्कटिका लेके जा रहा हूं वो अर्थ के भले के लिए कुछ काम नहीं करने वाले। तो उन्होंने ये डिसाइड किया कि अब मैं टीनेजर जो बच्चे हैं उन्हें मैं लेके जाऊंगा ताकि उनके माइंड में बसे कि हाँ ग्लोबल वार्मिंग का कुछ अफेक्ट जो है वो सच में पड़ता है एंड उससे उनको क्या हो, उन्हें पता चले कि हमें ग्लोबल वार्मिंग को क्या करना है, किल करना है। अब यहाँ पे ये ये बता, जो नरेटर है वो हमें ये बताती है कि अर्थ के फ्यूचर के बारे में, अर्थ के पा, पास्ट के बारे में एंड अर्थ के प्रेजेंट के बारे में, ये जो एंटार्क्टिका में जो बर्फ की सफेद चादर है सॉल्ट वाटर के ऊपर, उसमें क्या है, दबी हुई है कार्बन फुटप्रिंट्स के फॉर्म में। एंड अगर इसे कुछ हुआ तो अर्थ का हिस्ट्री है, फ्यूचर है, वो प्रेजेंट है, वो सब यहाँ पे खत्म हो जाएगा। अब यहाँ पे वो ये बताती है कि एक एक छोटा छोटा चेंज भी जो इन्वायरमेंट को बहुत ज्यादा अफेक्ट करता है। वो हमें Explain करती है फाइटोप्लैंक्टन्स के बारे में। फाइटोप्लैंक्टन्स वो घास होते हैं, वो ग्रास होते हैं जो मरीन एनिमल्स एंड बर्ड्स के लिए उनके फूड का काम करते हैं। अब जब मरीन एनिमल्स या बर्ड्स को उनका फूड नहीं मिलेगा तो जो हमारा बेसिक लाइफ साइकिल है, जो लाइफ चैन है, जो फूड चैन है, वो डिस्टर्ब हो जाएगा, क्योंकि जो चिड़िया है उनका उन, उसकी वजह से डेथ होगा, मरीन एनिमल्स का डेथ होगा एंड एक तरीके से पूरा का पूरा साइकिल जो है वो बैलेंस से हिल जाएगा। ये चीज वो हमें यहाँ पे Explain करती है। एंड अब उनका कहना ये है कि जब बच्चों को इस तरीके के एकेडमिक प्रोग्राम्स में ले जाया जाएगा तो उनके अंदर जो अवेयरनेस है वो बढ़ेगा एंड वो चाहेंगे कि हम ग्लोबल वार्मिंग को खत्म करें एंड जो हमारी फ्यूचर जनरेशन है वो ग्लोबल वार्मिंग के इशू को समझेगी एंड इस तरीके का डिबेट यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। सो, ये था हमारा chapter the journey to the end of the earth by Tishani Doshi. अब हम इसके कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। ओके, सो हमारा पहला क्वेश्चन है what was the objective of the students on ice programmer. ये जो प्रोग्राम के बारे में मैं आपको बता रहा था इसका नाम क्या है, स्टूडेंट्स ऑन आइस। अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, इसका ऑब्जेक्टिव था जो हाई स्कूल के स्टूडेंट्स हैं, जो टीनेजर स्टूडेंट्स हैं, वो ग्लोबल वार्मिंग के इशू को क्या करें, समझे, उसके बारे में अवेयर हो। Our next question is how did Antarctica amaze the writer when she first saw it. अब एंटार्क्टिका को जब ऑथर ने पहली बार देखा तो वो किस तरीके से अमेज्ड हुई, तो वो जाती ही क्या देखती है, चारों तरफ सिर्फ बर्फ की सफेद चादर। उन्हें एक वर्ड आप याद रखिए यहाँ पे, पिंग पोंग बॉल।
Giant ping pong, ping pong ball. अब यहाँ पे पिंग पोंग बॉल मतलब क्या होता है? टेबल टेनिस आपने सुना होगा, टेबल टेनिस को चाइनीज में, अ, पिंग पोंग भी कहा जाता है। तो टेबल टेनिस का जो बॉल होता है व्हाइट कलर का, अ, उस तरीके के बॉल को, अ, उस तरीके का ये जो वहाँ पे जो सारा नज़ारा है वो उनको नजर आ रहा था। एंड उन्हें किस तरीके का अमेजमेंट फील होता है कि चारों तरफ शांति ही शांति, आवाज सिर्फ आ रही थी आइस ब्रेक के टूटने की, सिर्फ सन्नाटा, चारों तरफ बर्फ की सफेद चादर, दूर दूर तक ह्यूमन का कोई नामो निशान नहीं, सिर्फ वही लोग वहां पे थे। एंड अनदर चीज वो क्या Explain करती है कि, अ, ये जो अंटार्कटिका है वो क्या है, windiest, coldest and driest place है अर्थ का। ये सारी चीजें हमें यहाँ पे बता देनी है। एंड इस तरीके का अमेजमेंट उनको फील होता है जब वो पहली बार अंटार्कटिका को देखती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what happened to Gondwana 650 million years ago. 650 million years ago Gondwana को क्या हुआ? गोंडवाना पार्ट पार्ट में ब्रेक होने लगा धीरे धीरे एंड लंबे प्रोसेस के बाद वो क्या है, डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स में वो कन्वर्ट हो गया। पहले के टाइम पे सारे कॉन्टिनेंट्स एक साथ जुड़े हुआ करते थे। Okay, our next question is how is Antarctica different from the place you live in. Antarctica जो है वो हम जहां पे रहते हैं उससे डिफरेंट कैसे है? तो ये क्वेश्चन प्रॉपर एक होमवर्क के फॉर्म का क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। क्लियर? एंड सारे कमेंट्स में ध्यान से पढ़ता हूं, अगर इस स्टोरी के Summary से रिलेटेड आपको कुछ डाउट है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what are phytoplanktons, how are they important for the earth survival. अब ये भी मैंने आपको जस्ट Explain किया कि फाइटोप्लैंक्टन्स क्या होते हैं एंड वो अर्थ के सर्वाइवल के लिए किस लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये क्वेश्चन भी मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं। Our next question is what is the significance of the title Journey to the End of the Earth. अब Journey to the End of the Earth का सिग्निफिकेंस टाइटल क्या है? क्योंकि अगर हम फिजिकली भी देखें तो अर्थ का एंड तो अंटार्कटिका ही है। एंड सेकंड थिंग है वो ये है कि अगर अर्थ का एंड होना है तो उसके सारे फ्यूचर, पास्ट और प्रेजेंट जो है वो अंटार्कटिका में as a foot carbon footprint के फॉर्म में रखे हुए हैं। तो अगर अंटार्कटिका को कुछ होता है तो अर्थ का जो सारा हिस्ट्री है वो क्या है, डिलीट हो जाएगा। इसलिए यहाँ पे Journey to the End of the Earth यहाँ पे लिखा गया है। क्लियर? तो यहाँ पे जो हमारा चैप्टर है Journey to the End of the Earth वो कंप्लीट हो जाता है। एंड मुझे नहीं लगता अब आपके मन में इस चैप्टर से रिलेटेड कोई सा भी डाउट होगा। अगर है तो बेझिझक आप कमेंट करिए, तुरंत आपको रिप्लाई मिलेगा। पिछले सारे वीडियोस में आपने देखे हैं कि सबका रिप्लाई मिलता ही है, तो इसमें भी ऑब्वियस है कि आपको रिप्लाई मिलेगा ही मिलेगा। तो ये हमारा स्टोरी यहाँ पे कंप्लीट होता है, ये चैप्टर कंप्लीट होता है। अब हम मिलेंगे अपने अगले न्यू चैप्टर के साथ एंड ऐसे ही करके धीरे धीरे हमारा सारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा एंड फाइनल हमको एग्जाम टाइम पे रिवीजन करना है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।